हेलो स्टूरेंग्स इस इस यूर पीचर तो देखिए पिछले सेक्षन में क्लास एट के लिए मैंने स्टार्प सोलर सिस्टम जो डिस्कस किया था कि यह पार्प अवारी बार्ट दिस्कैस करने जारे हैं यह पार्ट वसा लभा है और वराटी कि अधिन है सब्सक्राइब कर वह आ कि नें आदि वह एक को बताया था कि इस टार59าร ड्रों और ऐसे बहुत सारी प्रूप जो है वह इंजिस्ट करते हैं नहीं तो इस तार्स की जो ग्रूप होते हैं उसको ग्लैक्सी कहा जाता है जो आपको बताया किया था प्ष्ली क्लास ने ग्लैक्सी अलगादर सिपका होता है कुछे बिलर होता है श्राइन लगातर कने विटिकल होता है उसको प्रज्वीट चरुकर होता है उसको हम क्या कहते हैं ज़ी जक्लिवाद्स होता है और चुछ़े सब्सक्राइब कर सकते बाचान सकते इसटार का सब्सक्राइब कर सकते हैं उसको हम क्या कहते हैं इसको हम कहते हैं तरह तरह नहीं करता है और बाकी के जो स्टार होते हैं वह इसकुमेश्ट रुप करते हैं एक सिस्परों करते हो तो बैस्ट करता है नहीं करते हैं उनका अपता नहीं करते में सब्सक्राइब और उसमें आपको बताया था कि Polistar को हम कैसे रिकुनाइज करेंगे हम कैसे नाइट इसकाई में Polistar को कैसे देख एंगे वो सबसे पहले आप Constellations को जानी Constellation भी इस डार का गुट होता है एस्टार का कुछ ऐसा ग्रूप जिसको हम रिकुनाइज कर सके इनके सिर्फ से इसको हम कहते हैं इसमें कुर्सा मेजर जो है वह एक ऐसे जिसमें से लिए इसमें से इस्टार होते हैं और इसको रूलर एडिया में ग्रामी छेत्रों में सत्रभईवा भी कहा जाता है लेकिन यह तो इसका एक तरह से विगृत पॉर्म है इसको उर्सा मेजर कहा जाता है और इसमें जो सेरे इस्टार्स होते हैं इसका नाम हार्टी रिजियों के नाम पर पढ़ा था है निए है जो है यह यह जो सेरे इस्टार्स होता है जिसको मेजर रहा जाता है इसका नाम है तो आप देख सकते हैं ने डाइग्राम जो आप बताया जिसमें एक टेल है, गें गाते हैं गभाइग यह पतम रहे है, यह पतम से हो गया, यह पतम हो गया कियाँ, नहीं, इस चरह का शेप होते हैं इस चैसायट मे झेर हुद है? लुडości घुर्सा इसके मेजर इसके हाथ आप मेजर की सहायी तो टूसकाल ही तो सब्सकों ऑगर तो किस पहले देखी है इसकाल अगर ऊक्लूस का अन्ट neo तो पहीं है पैंगे अब इसा मेजर कि फुम्टियां कि अगर भूत लेते हैं ऐसे में हैं अब देखा है इसे थिद्धा में में आपको अपको देखना टो इसना कहते हैं तो यह बक्ता स्थार्ट स्थटिछ पर इसकाइब बड़ करते हैं कि ए कुण सिघारी की त्रह ज्लेशे की तरह इसका चिंप की तरह का से इसका चार जो तो अलग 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 होताए लॉक को मतां है की गाल यह सब्सक्राइब कर सकते हैं तो तो इसको से नाइट शोलर सिस्टम देखें सोलर सिस्टम क्या है यह आपको देखना है सोलर सिस्टम एक कंप्लीट सिस्टम होता है तो इसे सिस्टम में बहुत सारे मेंबर होते हैं जैसे कि इसमें यह जो सोलर सिस्टम होता है इसमें स्टार्ट इस्टार्ट होता है इस सन हो गया लेट सोले हैं एस्ट्रोइड सोले हैं तो बहुत सारे जो इस इस सोलर सिस्टम का जो होता है वह सब्सक्राइब और इसमें बाकी जो बड़ी होते हैं वह सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब इसमें तो इसमें आप शुक्राइब से बेटोर से पॉमेंट से लेन हैं यह सारे फॉलर सिस्टम के पार्ट होते हैं तो मैंने सन के बारे में पहले बाता आचुक्णा था और सब्सक्राइब को फ्क्राइब को कीमिया कि पोला तो इसी लिए पहले बता चुके हैं कि ऐसे बहुत सारे फ्क्राइब बहुत बड़े हैं इन से साइज में बड़े हैं लेकिन, Sun अंसे नजडीक है हमारे प्लेकर से नजडीक है और इसलिए Sun का राइक एक मिनन पॉन्टी सेकेंड्स जैकि फाईप हैंने तक रीच कर जाता है सन लाइफ को सपोर्ट करता है नहीं तो इसे बहुत सारे इश्टार है एक एक ऐसा इश्टार रहे जिसमें 1.4 करोर सन आ सकता पो आप समझ स्कते हैं कि इतना बड़ा साही मिर से बरा लेकां जीधना दूर है कि उसका अर्थ तक नहीं आपाऊता है है न उसके इफेक्क में नहीं आपाते हैं हम उसके इफ्ञेंस में नहीं आपाते हैं तो सवाल किया है कि solar system के जो अलग-अलग members होते है solar system के जो अलग-अलग parts होते हैं जैसे एक प्लेनेट है요, estripes है, satellite है, commits है, matters है, 휩के बारे में particularly discuss करेंगे सबसे पहले हम प्लेट्ट के पहांस आते हैं कि प्लेट्स К्या है। आप जाते हैं सु़र्सिष्क्रम में एट यह आप्लेट एक सारे फिलेंट एक प्लेटी हम लिवर्ड़ के बाक घुच लिवرج्ण उप्लेट्ट्स पाँट। सब्सक्राइब करता है यह रोग और मेंटल से बने होते हैं और इसका अपना कोई लाइट नहीं होता है तो देखिए अगर आपके हाँ पर फोरा सा देखें कि अलग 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 सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं यह सोलर सिस्टम होता है यह सन न क्या है मिक्स होता है इसके तैस्णरी होता है और इसको आप देहेंगे इंग अ हम चलग पार कि इसनी हिरड अलग व फ्लैनेट है तो मूट करता है जैसे प्रविभ यहां पर बड़ शर्व प्लेट आजाए तो अलग अलग तेने सन की चारों तरफ इलेक्टिकल पत्थ में मूव करता है तो प्लेनेट क्या है आपको बताएं प्लेनेट जो होता है वो सॉलिड हेमिली बडीज इसको प्लेनेट करते हैं प्लेनेट जो पहला खोड प्लेनेट होते हैं यसे एक प्लेनेट के वाल मार्स नहीं को दखने हैं यहां मार्स है पहला जो फ्लेनेट है जिके अर्व मार्स इसको हम Terrestrial planet करते हैं और बात का जो चार्ट प्लेड़ है जीप्टर है चैंटरन है उनेश है और नेप्चून है इसको जोविनाइल प्लेनिट कहा जाता है आपको याद रखना है अहां पार्टिक्लर प्लेनिट के बारे में डिस्कस करें कि कि अश्ब से पहला मरकडी है मटकरी आप देख रहे हैं संगे काफी प्लोज है तो यहां काफी होगा इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए यहां काफी होगा इतना होग है कि इसना टेंपरेचर 410C है मतलब यहां पर लाइक किसी कंडिसर में एचिंच नहीं कर सकता है कि हम यहां पर है कि लेसे में कर सकता है और मुर्गणी के पासि इसके पास कarda क्याख की नहीं करने के लिए जो प्रोटेक्टिव प्लैकेट और मरकरी काफी होट प्लैकेट होता है इसलिए यहां पर लाग्य चिछ नहीं कर सकता है मुल्टिव प्लैकेट के लाग्य गेस्ट में छिए इसको सकते बाइट श्रॉपजेक्ट in the night sky इसको देख सकते हैं इसको सब्सक्राइब इसको सब्सक्राइब और बेश्टर इसकाइब अर्ली इवनिग अपने इसको बेश्टर इसकाइब तो यह जो सेकंड ग्लेटर ने यह भी गड़न को का है यह होगा अर्थ लेकिन अब ब्लाइके स्टाइब नाइट इसकाइब अपिसको अर्टि इंद ऑर्डिंग और इवनिग आपिसको इसको वेस्टर इसकाइब देख सकते हैं यह बेना से इसके वाद अर्थ का नंबर अगर है अर्थ सोलर सिस्टम का सब से एक यू़िक बैने अर्थ सिट्म का सबसे विक लेंग हैं आपको बताए थे कि आर्थ से जो स्ण का अवरेज दिस्टेंस दिस्टेंस कोता है जाट इस काइद तो एस्टरो मिकल वी उनीट का आ जाता रहे और वह average distance बता कितना है, देखिए, जो average distance है, Earth से, Sun का average distance आपको बताये है, 1.5 into 10 to power 11 meter, यही average distance है, 1.5 into 10 to power 11 meter, this is the average distance of Earth from the Sun, तो यह है, Earth देखिए, Earth एक भी unique planet है, इसका सबसे बड़ा region यह है, कि Earth के पास, एक atmospheric, जो surrounding है, atmosphere है, हुआ है, atmosphere में लाइस का कुछी ऐसे हैं, वो अपरजेन होती है, Earth के पास water है, पानी है, अर्थ के पास, जो temperature limit है, जैसे Sun से जो appropriate distance maintain करता है, अर्थ, तो जब यह संसे appropriate distance को maintain करेगा, तो क्या होगा, उस condition में, जो temperature limit चाहिए, for the survivability of life, वो अपरजेन है, नहीं, इसलिए, अभी तक Earth में एक ऐसा planet है, जिसके life की possibility है, तो क्यों possibility हैं, इसका various region है, सबसे पहरा region, gases surrounding है इसके पास, that is called atmosphere, Earth के पास अपना atmosphere है, एना, Earth के पास proper gravity है, जिससे वह atmosphere को hold कर सकता है, Earth का gravity है, वो proper है, और जिसके चलते ही अगर क्या कर सकता है, एना, atmosphere को hold कर सकता है, दूसरा यहाँ पे water है, temperature limit है, life supporting situation है, life supporting gases है, और यह सारे regions, Earth को unique planet मनाते हैं, जिससे की life नहाँ पे чист कर सकता है, अब देखिए, Earth के बाद हम Mars को देखेंगे, Mars, जो terrestrial planets होते हैं, इसका सबसे last part है, Mars, यह cold planet होता है, और यह काफी दूर है सन से, जिके है, काफी दूर है, और इसलिए this cold planet है, Mars को cold planet कहा जाता है, इसका जो surface होता है, हुआ, मत्तब iron oxide के कारण, सबसे बड़ा planet होता है, और इसलिए इसको red planet भी कहा जाता है, Mars को red planet भी कहा जाता है, और यह चोटा planet है, पहचाता बड़ा planet नहीं है, और यह काफी ठंडा होता है, क्योंकि यह sunset काफी distance पे है, सबसे बड़ा planet है, अर्थ के साइज से 300 पना साइज इसका बना होता है, काफी बड़ा planet है, सबस्क्राइब होता है, और इसके पास एक रीग भी होता है, लेकिन यह रीग जो होता है, सबस्क्राइब होता है, इसको एक फीचर प्रवाइड करता है, लेकिन यह रीग का कुई function नहीं है, यह रीग काफी ठीन होता है, जिप्टर के पास चारो प्रव रीग होता है, वह काफी ठीन होता है, इसलिए स्रीम का कुई importance नहीं है, और नहीं यह रीग होता है, यह रीग होता है, जिप्टर जो होता है, इसके पास deep atmosphere है, और यह आपको बता दें, इजिप्टर के पास की life supporting situation नहीं है, इसलिए हम इन लाइप support नहीं कर सकते हैं, सैट्रन जिप्टर के बाद another planet है सैट्रन, सैट्रन जो इनाइप प्लेट का इधी पार्ट है, सैट्रन solar system का सबसे beautiful planet है, और सैट्रन के चावद प्रव रीग होता है, लेकिन वह रीग होता है, सैट्रन जो होता है, सैट्रन जो इनाइप प्लेट के चावद प्रव रीग है, वह पागे खीक रीग होता है, और या इसको beautiful planet बनाता है, ताथी सुंदर planet solar system का, वह सैट्रन होता है, और आपकों बता दे हैं कि solar system का second biggest planet, second biggest planet after Jupiter या सैट्रन होता है, और या surrounded होता है, और या जो narrow rings उता है, वह इसको क्या क्या रता है, सुंदर बनाता है, आपको भी बता है, और इसको beautiful planet बनाता है, सैट्रन के पास एक और feature होता है, वह feature क्या है, वह feature है, कि सैट्रन जो होता है, सैट्रन के पास एक और feature है, वह पेचरिक की density water की density से भी कम करें तो अगर आप सेट्रन को पानी में रखे रहे के आपको या दोकर पहले काना एक यह बाली राख्षास आगे दा कि रहना च्छ एक राख्ष ता कि बिट्धी वी तो पानी में याट रुपा दिया है सब्सक्राइब चुपा दिया तो अगर सेक्टर को पान में डालेंगे तो पानी कोपड भी फ्लूइट कड़ेगा तो आप देखे अगर सेक्टरन एक बॉल की तरह हो जाए जय क्या होगा वाटर के सर्केस पे फ्लूइट करेगा पानी में डुपता नहीं इस यूड नेत्स होगा भी वह और यूद नेत्स लेखे रहा है वह तरह जश्ट वायंड दर युवेनस युवेनस के खीक वाग आता है और यहां युवेनस के साइज की से मिलन साइज हो है वह नेक्चूर का होता है और इसके पास भी होता है तो अब हम सेकलाइट के बारे में चलेंगे इंदर बत्तक बुस्टरा पार्स जो सुरक सिस्टम के दो एक बार का दीक इसके किसे संप along I find out फॉफ्हें कि इसके साइप्समी पॉर्टेटि जिए बlor जाए और में इसके बारे में जो यारे , बीलेंस के भाड़िक इश्ट्रैक्रेट को डिकसि गया है स요 चलते हैं ले 12 – 15 मतलब सट्यूकर ये ऐसा वड़ी जो कम लेत सब्सक्राइक सकतरा सकते हैं सब्सक्राइस कंब जाना है कि सेटलाइट को मूल कीस दिया सकते हैं कि आप किसलिये का सकते हैं मुण सव iia तो हर प्लेट का अपना सेटलाइट होता है अब यह नहीं है कि हार प्लेट का सेटलाइट हो भी चाहिए उसको पूजा मतलब इसको बिस्कोर्वर भी किया जाए जैसे वेरस का वो सेटलाइट है कि इंप्लीजञेने का सेटलाइट है सेट्शन का Photo सेटलाइट है इसके बाद हम तंसे मार्सक अपर अफ UA पर पेस्पा ओ यह उत्तन है इसको हम डिसकस करेंगे आटिफिसल सेल्ट जो होता है वह मैंडिमेट सेल्ट होता है सबसे पहला जो आपिसल सेल्ट रजीया के तरब से लिया था इसका नाम था इसके बाद इंडिया का जो पहला आटिफिसल सेल्ट नाटिफिसल सेल्ट था पहला तो यह सेल्ट होते हैं इसका बहुत सारा यूच होता है और जिसमें बड़ा यूच होता है के लिकामिकेशन मैं अना क्मुक्रेशन में जो टीवी आप देख्ते हैं सेल्ट से स्या करते हैं जो कनेक्टेट होता है मोबा दीकेशल्ट जो होता है 3G 4g चोहाग आग अग इसम टाटिफिसल सेल्ट की ही भीच होता है तो Artificer Satellite जो इंडिया का है जैसे कि आरेफेट है G-Cat 30 G-Cat 31 G-Cat 11 जो इने हैं पासकाड है बहुत सारा सप्लैट इंडिया का ही जो आधिसर सिप्लैक्टिंगिंट इंडिया ने भी लांच किया अब एक सेटलेट का यूज भी बहुत सारा होता है, क्या क्या यूज है सेटलेट का, इसका यूज होता है आपको वेजर कॉर्ट बास्टिंग में, नहीं, जैसे कि अभी एम्थान जो स्टाइकलोंस का सिच्वेशन क्रियेट है, इसको सेटलेट के साहता से ही परकाष्ट किय जाता है और इसके लिए आड़नी एयरफोर्स और निंकी इलर्ट पे, इसके बाद टेलिक उन्स में होता है डेविएशन में, डेविएशन का मतलब है कि वाद जीपीएस का जो सिस्टम होता है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, जिससे ट्रेस किया जाता है लोकेशन को, तो मैंने सेटलेट के बारे में बिसकस की, आप एस्टरोइट के बारे में हम बिसकस करेंगे, एस्टरोइट को होता है, वहा बहुत ही छोटा गड़ा, इसको डॉट प्लेनेट, बिल्कुल उसको डॉट प्लेनेट की कैट्विटी भी हम रख सकते हैं, और इसकी जो मैजोर सिस्टम होता है जो प्लेनेट की सिचुएशन होती है उसमें मार्स और जिपिटर के बीच में एक बड़ा स्पेस ब्लैंक होता है इसी ब्लैंक इस्पेस में इस्ट्राइट्स होते हैं ठीक है और आपका मता दें इस्ट्राइट्स होते हैं और इसका जो साइज है वह अलग-अलग होता है कुछ बड़े भी होते हैं और कुछ चोटे भी होते हैं मतलब आपको बता दे कि वह इतने चोटे होते हैं बिल्कुल कंकर की तरह पीबल्स की तरह होते हैं नहीं बिल्कुल पीबल्स की तरह होते हैं तो पुछ काफी साइज बड़े होते हैं आपको हम बता देखी लगवाग कर एक लाख एस्टोयट्स इन दर सोलर सिस्टम वालाख इस्ट्राइड्स होते हैं और जब इनका इंज रियाक्षन होता है ग्लैपेस्टर इंज रियाक्षन जब होगा तो हो सकता है कि कभी कभी हो को आरघ से चकड़ा है आज से टकडाने की सिच्वीश्न हो घी 躲ें तो ऑस सिच्वीशन को पुलपर लीटा करते हैं जो पर उसको देखते रहते हैं कि अब इस तरह की सिच्वेशन होती है तो उसको लोगते हैं अब देखिए कोमेंट्स के बारे में हम डिसकस करेंगे कोमेंट्स क्या है कोमेंट्स ही जिए कलेक्शन ऑफ गैस एंड डस्ट विच एपिर से जिए कलेक्शन ऑफ गैस एंड डस्ट विच एपिर से जिए अगल करने बगता है जो आख से आपाला जैसे कि हैली ईले कॉमेंट से बेले कॉमेंट्स जो होता है सबसे बड़ा और लेंटल की सबसे बड़ा हन्य है याँ वित तरह फिर만 यह कि यहींस के बाद यार दिखेगा अब फिर इसे आप दो दिखेगा अब हम आगे दिसक्स करेंगे में इसको हम देख सकते हैं अब एक एक वारे में एक टेशनल कोंसेप्ट है पहले देखते थे या लोग कहते थे कि जब ही में अगाना था कि दख्वान हमको देखने आ रही है कि हमारे जो हमने बनाया गया है जो कैसे है उसको लेकिन यह एक नेचुरल फिलोमेना है ऐसा कुछ होता नहीं है मैंने आपको बताया है तो में कैसे में हमेली वर्डित होता है एक एक ब्राइट श्रीक आफ लाइप के रुप में that वारे मुमेंट के लिए खुट होता है फुच समय के लिए खुट है आप नाय पे स्काई में देखते हो कभी कभी आपको दिखता होगा कि इस तरह से जत्ता पच्री जाड़ा आए अपकी बग्याइब होगे, इसेपीर होगे, वही मेंटर्स होता है, इसको न सुतिंग स्टार्स ही कहते हैं, सुतिंग स्टार्स इस निया है, मतलब कुछ समय के लिए जैसे कि वह गंड से गुलेट को सूट किया जाता है, एक एक इस तरह से मेंटर्स ही होता है, वह मेंटर्स ही इस तरह से होता है, और जो मेंटर्स है ना, जो मेंटर्स इना, जो मेंटर्स इना, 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 इना नहीं नहीं जलता है जलता है जलता है फ्रिक्शन के चलते है जैसे वह फ्रिक्शन होता है नहीं चलता है तो फिर सॉलिट फॉरम होता है इसको कहते हैं मेट्रॉयट टिक है कि यह जो सेकेंड पाट है इसको मैंने देखा और यह से अलग अलग जो सुलर सिस्टम की फिर्नी ने री कंपनेंस है फ्लेने सब्सक्राइब से हमारा जिसके बाद में प्रडीज डिसकेंस किया तो इस तरह से जो हमारा यह सेकेंड पार्क है या पार्ट्टू है या हमने कम्लीट कर लिया है पार्ट्टू और या जो सोलर सिस्टम की जो चेप्टर है या भी हमारी फिनिश होगी